हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार, good morning. Special guruji GM में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, यदि आप मेरे चैनल में नए नए व्यूअर्स हैं तो फ्रेंड्स मेरे चैनल को लाइक करें, शेयर करें तथा सब्सक्राइब करना ना भूलें। फ्रेंड्स, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, आइए मैं TET को लेकर के बहुत बड़ी सूचना बताने जा रही हूँ। देखिए, TET पर्चा लीक में एक और गिरफ्तार, आठ हिरासत में है। यस, लखनऊ मेरठ है। ये देखिए, उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET का पेपर लीक करने के मामले में एसटीएफ ने एक और आरोपी गौरव को अलीगढ़ से गिरफ्तार कर लिया। इसके अलावा अन्य कई जिलों में एसटीएफ ने छापेमारी कर आठ लोगों को हिरासत में लिया है। ये छापेमारी प्रयागराज, मेरठ, झांसी, नोएडा, बागपत, शामली, वाराणसी व कौशाम्बी समेत कई जिलों में रविवार देर रात से दोपहर देर रात से सोमवार दोपहर तक की गई। इसके अलावा एसटीएफ ने लखनऊ में तीन अन्य लोगों से पूछताछ की। रविवार को गिरफ्तार उनतीस लोगों के पास से बरामद मोबाइल व मोबाइल फ़ोन व अन्य दस्तावेजों से कई ज़रूरी जानकारियाँ मिली थीं। इस आधार पर ही आगे की कार्रवाई की जा रही है। एसटीएफ के मुताबिक शामली से गिरफ्तार रवि, धर्मेंद्र व मनीष ने मथुरा के गौरव से पर्चा खरीदने की बात स्वीकार की थी। इसके बाद से ही एसटीएफ उसके पीछे लग गई थी। रविवार देर रात तीन बजे अलीगढ़ के टप्पल निवासी गौरव को पकड़ा गया। ये देखिए, पर्चा लीक प्रयागराज में अज्ञात के खिलाफ मुकदमा दर्ज हुआ है। एसटीएफ के रडार पर उन्नीस और लोग हैं। ये देखिए, लखनऊ समेत कई जगह दबिश एसटीएफ के डिप्टी एसपी धर्मेश शाही के नेतृत्व वाली टीम के तीन सदस्य गोमती नगर विस्तार में एक घर में पहुंचे। शक के दायरे में आया एक शख्स इसी घर में रहता है। यहाँ पर एसटीएफ ने करीब दो घंटे तक पड़ताल की। फिर इस घर के मुखिया व उसके दो कारोबारियों से काफ़ी देर तक पूछताछ की। इसके बाद उसके मोबाइल फ़ोन, लैपटॉप, कुछ अन्य दस्तावेज लेकर चले गए। UPTET का प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में परीक्षा नियामक प्राधिकारी के उप रजिस्ट्रार कार्यालय सचिव ने अज्ञात के खिलाफ कर्नलगंज थाने में मुकदमा दर्ज करा दिया है। पुलिस ने पेपर लीक करने वाले अज्ञात के खिलाफ ठगी, साजिश रचना और उत्तर प्रदेश सार्वजनिक परीक्षा अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज की है। मुख्यमंत्री के आदेश पर एसटीएफ भी छानबीन छानबीन करने में जुट गई है। पेपर प्रिंटिंग परीक्षा कराने वाली एजेंसी और परीक्षा केंद्र समेत सभी एंगल पर एसटीएफ छानबीन कर रही है।
उत्तर प्रदेश शिक्षक पात्रता परीक्षा UPTET का पेपर लीक करने के मामले में उन्नीस और लोग एसटीएफ के रडार पर हैं। रविवार देर रात अलीगढ़ के टप्पल से गिरफ्तार गौरव ने एसटीएफ को उन लोगों के नाम बताए जिसे उसने सीधे पर्चा बेचा था। इनमें उन्नीस लोगों का पूरा ब्यौरा एसटीएफ को मिल गया है। आरोपी गौरव ने आगरा के शिक्षा विभाग से जुड़े एक व्यक्ति का नाम भी बता नाम भी लिया है। इसके बारे में वह यह नहीं बता सका कि वह आरोपी शिक्षा विभाग में कार्यरत है या नहीं, पर इतना ज़रूर कहा कि उसका वहाँ पर हर काम हो जाता है और वो बेरोक टोक वहाँ आता जाता रहता है। शामली का कोचिंग सेंटर भी शक के दायरे में है। एसटीएफ ने बागपत व शामली से जिन लोगों को उठाया है, उनमें एक आरोपी शामली स्थित एक कोचिंग सेंटर से जुड़ा है। इस आरोपी की कॉल डिटेल निकलवाने के अलावा उसके व्हाट्सएप चैट को भी खंगाला जा रहा है। साथ ही उसकी दस दिन लोकेशन भी देखी जा रही है। इसके अलावा व्हाट्सएप चैट के आधार पर कई और लोगों के बारे में जानकारी जुटाई जा रही है। चार और टीमें बनाई गई। शासन द्वारा एसटीएफ को जांच मिलने के बाद थानों में दर्ज एफआईआर का पूरा ब्यौरा और बरामद दस्तावेज एसटीएफ को उपलब्ध करा दिए गए हैं। फ्रेंड्स, वीडियो समाप्त होता है। यदि अभी तक आप मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एवं सब्सक्राइब अवश्य कर लें ताकि मेरे और भी वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। फ्रेंड्स, नेक्स्ट वीडियो के साथ कल फिर हाजिर होंगे। तब तक के लिए गुड मॉर्निंग, टेक केयर।